नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, UP NHM ANM फार्मासिस्ट लैब टेक्नीशियन नियुक्ति पत्र जिला मुख्यालय से दूर दराज नए और पुराने डॉट सेंटर सीएससी पीएससी पर नियुक्ति। वीडियो को अंत तक देखिए दोस्तों, संपूर्ण जानकारी आप लोग को बताऊंगा। नियुक्ति पत्र बनकर तैयार हो गया है दोस्तों। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आज और कल और होंगे, उसके बाद आप लोगों को 21 तारीख से नियुक्ति पत्र मिलना शुरू हो जाएगा। आप लोगों ने जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय मोबाइल नंबर वहां पर दिए हैं, मोबाइल नंबर को स्विच ऑफ दोस्तों ना करें। कभी भी आपके पास फ़ोन आ सकता है नियुक्ति पत्र के लिए, वो भी जिस ज़िले में आप शॉर्ट लिस्ट हुए हैं, जहां पर आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया है, उस ज़िले से, जिला सीएमओ ऑफिस से आपके पास नियुक्ति पत्र के लिए कार्यभार ग्रहण करने के लिए जल्द ही आप लोगों को देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों, आप अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। बहुत से अभ्यर्थी ये कह रहे हैं कि सर हमको कैसे पता चलेगा कि हमें कौन सा डॉट सेंटर मिला है। देखिए दोस्तों, आप जब जिला मुख्यालय पर जाएंगे, सीएमओ ऑफिस पर जाएंगे, वहीं से आपको जो है नियुक्ति पत्र कार्यभार कार्यभार ग्रहण आख्या प्रपत्र करके रहेगा दोस्तों, वो सब भराया ही गया है पहले और उसी के अनुसार आपको डॉट सेंटर अलॉट हुए हैं। देखिए दोस्तों, बहुत से अभ्यर्थी जो कह रहे हैं कि सर हमको यहाँ मिला वहाँ मिला। देखिए, जो एन यू एच एम वाले अभ्यर्थी हैं, चाहे एन एम हो, फार्मासिस्ट, लैब टेक्नीशियन, इनको जो है अर्बन में मिला हुआ है, मतलब शहरी क्षेत्र में इनको मिला है एन यू एच एम के अभ्यर्थियों को। बाकी मैटरनल हेल्थ और डी एच एस और आर बी एस के वाले जो भी अभ्यर्थी हैं, इनको रूरल में भेजा गया है, रूरल में भेजा गया है। अब रूरल में आप जान ही सकते हैं दोस्तों, जिला मुख्यालय से कितनी दूर दूर पर तक ब्लॉक वगैरह रहते हैं। किसी ज़िले में जो है चार से पाँच ब्लॉक रहते हैं, तो ब्लॉक के अंतर्गत उनको दे दिया गया है। तो इसलिए आप लोगों को जो भी मिलेगा वह सीएमओ ऑफिस से ही मिलेगा, किसी के कहने पर ना आइएगा, ना तो किसी को आप पैसा दीजिएगा कि हमें जो है नज़दीक सेंटर दे दिया जाए। रूरल वाले अभ्यर्थी तो भूल ही जाएं, क्योंकि रूल रूरल में मतलब गांव ज़िले में, गांव की जो बात कर रहा हूँ मैं दोस्तों, गांव में अभ्यर्थियों को जो है दूर दराज के सेंटर अलॉट किए गए हैं। अभी मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता दे रहा हूँ दोस्तों, आजमगढ़ ज़िला पकड़ लीजिए और आजमगढ़ ज़िला मुख्यालय से लास्ट जहाँ से अंबेडकर नगर शुरू होता है, वहाँ से जो है ज़िला मुख्यालय की दूरी लगभग सत्तर किलोमीटर है, तो वहाँ पर भी अभ्यर्थियों को दे दिया जाता है। जैसे मान लीजिए आप अंबेडकर नगर, अंबेडकर नगर से आजमगढ़ के बॉर्डर तक भेजा भेजा जा सकता है, क्योंकि एन यू एच एम के अभ्यर्थी जो है वह अर्बन में ही रह जाएंगे, मतलब शहरी क्षेत्र में रहेंगे। और इसके साथ में जो मैटरनल हेल्थ के हैं, डी एच एस के हैं और आपके आर बी एस के के हैं, ये सब जो है रूरल एरिया में भेजे जा रहे हैं, जो रूरल एरिया के ब्लॉक हैं।
तो आप लोग और कहीं कहीं पर दोस्तों पुराने सेंटर जो हैं उनको फिर से मेंटेन करवा के जो है सेंटर जो है चालू करवाया जा रहा है और कुछ नए सेंटर ऐसे हैं जहाँ पर आबादी को देखते हुए यह सब किया गया है। तो डॉट सेंटर भी जो है अब चालू हो रहे हैं दोस्तों, क्योंकि वहाँ पर स्टाफ नहीं रहते, स्टाफ की बहुत ज़्यादा कमी थी। वो सब जो है C S C P S C पर बैठे ही रहते थे और वही टीकाकरण के समय केवल आया करते थे। लेकिन अब जो है यह सेंटर परमानेंट चौबीस घंटे चलेगा, इसलिए आप लोगों को हो सकता है वहाँ पर रहने की सुविधा भी दी जाए। तो दोस्तों नियुक्ति पत्र आप लोगों को जल्द से जल्द मिलने वाला है, चाहे जब ही जो है। तो दोस्तों कभी भी जो है आप लोग को नियुक्ति पत्र मिल जाएगा। तो आप अपने मोबाइल नंबर को स्विच ऑफ ना करें, जो मोबाइल नंबर आप वहाँ पर भर कर आए हैं वही मोबाइल नंबर पर आपका फ़ोन आएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा दोस्तों। नियुक्ति पत्र के लिए बहुत से अभ्यर्थी पूछ रहे थे सर कब तक नियुक्ति पत्र मिलेगा, तो मैं आप लोग को अपनी वीडियो के माध्यम से बता दिया हूँ दोस्तों। बहुत से ज़िले में ये बताया जा रहा है कि नियुक्ति पत्र मिल गया है। दोस्तों हो सकता है कई जी जो ऐसे ज़िले हैं कि जो नियुक्ति पत्र दे दे रहे हों जहाँ पर अभ्यर्थियों की संख्या कम हो, लेकिन जहाँ पर अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा है वहाँ पर नियुक्ति पत्र इक्कीस तारीख के बाद ही मिलेगा, बीस तारीख के बाद ही मिलेगा, यानी इक्कीस तारीख से मिलना शुरू हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।